Hello everyone, welcome to ixamBee. दोस्तों ixamBee के एग्रीकल्चर यूट्यूब चैनल आई AgriBee में आप सभी का बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Kailash Tiwari, ex AFO Union Bank of India. दोस्तों हमारी ये सीरीज चल रही है specially for the preparation of Bank of Maharashtra agriculture field officer, जिसका एग्जाम थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को होना है। दोस्तों इस सीरीज में हमने डिस्कस किए करंट एग्रीकल्चर से related questions, questions related to agriculture data, agronomy, soil science, farm irrigation, animal husbandry and fisheries. लगभग हमने सभी सेगमेंट जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स होते हैं IBPS AFO related exams के, वो हमने कवर किए। अभी आज हम डिस्कस करेंगे एक कंप्लीट मॉक टेस्ट। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 50 questions from the all departments of agriculture, so that कि आपकी एक ओवरऑल जो कवरेज है वो हो सके। सो दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें सो that कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी है आप इस नंबर पे हमें पूछ सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया, today we will discuss the 50 questions related to the Bank of Maharashtra AFO, और ये फुल लेंथ रहेगा, इसमें सारे डिपार्टमेंट हमने मिक्स करके कवर किए हुए हैं एग्रीकल्चर के। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ixamBee is offering 38% discount in all our agriculture courses on the occasion of Diwali celebration. तो दिवाली के ओकेजन में हम ये डिस्काउंट दे रहे हैं। अगर आप किसी भी एग्रीकल्चर रिलेटेड एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जरूर एनरोल करें एंड अपनी तैयारी अभी से शुरू करें। बहुत ज्यादा वेट ना करें किसी भी चीज का नोटिफिकेशन आने का या फिर किसी भी दूसरी चीजों का, आप अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करें। ये दिवाली ixamBee वाली। तो आप मॉक टेस्ट दे रहे होंगे ऐसी मैं उम्मीद करता हूं, क्योंकि हमने कई बार ये सारी चीजें डिस्कस की हैं। से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसका पीडीएफ आपको AgriBee telegram channel पे मिल जाएगा और वहां पे भी हम ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पोल, अ, पोस्ट करते रहते हैं रेगुलरली, तो आप वहां पे भी ये देख सकते हैं। AgriBee के telegram channel पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। Then question is, extension teaching methods are classified according to their form such as written, spoken and audio visual. Which of the following are the not the examples of audio visual teaching methods? तो कौन सा इसमें audio visual teaching method का मेथड नहीं है? Options are result demonstration, demonstration process, circular letters, motion picture और movies and charts, या फिर slides, film strips and models. तो आपको यहाँ पे बताना है कि इसमें से कौन सा ऑडियो विजुअल नहीं है। तो आप देख ही रहे हैं, जैसे यहाँ पे भी डिस्क्राइब किया है written, spoken and audio visual. तो यहाँ पे ये जो ऑड वन आउट है, it is the written form of teaching learning. तो ये रिटन फॉर्म होता है सर्कुलर लेटर, जिससे कि हमको कोई इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट करनी है या कुछ इन्फॉर्म करना है, वो हम थ्रू सर्कुलर लेटर करते हैं।
Then second question is, according to the Wilson and the Gallup, for the following are the steps teaching learning process, which of the options showing the correct sequence of steps? तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि हमको हर साइंटिस्ट या जो वर्कर्स हैं जिसने भी थ्योरी दी है उसके अकॉर्डिंग याद करना पड़ता है कि उन्होंने क्या सीक्वेंस दिया है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि जो यहाँ पे वर्कर्स ने बताया है, जिसके अकॉर्डिंग पूछा गया है, उसके अकॉर्डिंग ही आप आंसर करें। सबसे अच्छी बात यह है कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र एएफओ में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आपने कुछ ना कुछ अटेम्प्ट तो करना ही है। बट जो इसका करेक्ट आंसर है, it is the attention, then interest, then desire, conviction, action and satisfaction. मैं इसको डिफाइन नहीं करूंगा कि इसमें प्रोसेस में क्या होता है, क्योंकि ये टीचिंग लर्निंग जो अपने आप में प्रोसेस है बहुत बड़ी है, एक्सटेंशन का एक बहुत बड़ा ये टॉपिक है, तो उसमें ये डिस्क्राइब होती हैं। एंड अभी हम थोड़ा सा स्पीडली आगे बढ़ेंगे, बाकी क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे। Next question is the yearly sequence and spatial arrangement of crops and fallow on a given area is called cropping system, farming system, cropping pattern, land use system या फिर नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि आपसे पूछा है स्पेशल अरेंजमेंट ऑफ क्रॉप्स, केवल क्रॉप्स का स्पेशल अरेंजमेंट पूछा है और आपको ऑप्शंस ये दिए हैं। तो यहाँ पे जनरली गलती क्या होती है, हम क्रॉपिंग सिस्टम या फिर क्रॉपिंग पैटर्न में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आप कभी भी याद रखिए, क्रॉपिंग सिस्टम जो होता है it is basically the cropping pattern plus its management. Okay, तो जब भी हम क्रॉपिंग सिस्टम की बात करते हैं उसमें हम मैनेजमेंट की बात करते हैं, किस किस के मैनेजमेंट की, लैंड और क्रॉप के। तो या तो हम लैंड को कांस्टेंट रखेंगे और क्रॉप रोटेट करेंगे, जिस, जिस, जिसको हम क्रॉप रोटेशन बोलते हैं या क्रॉपिंग पैटर्न हम फॉलो करते हैं। और दूसरा होता है जिसमें हमारी क्रॉप चेंज होती रहती है, साथ साथ लैंड भी चेंज होता रहता है, जिसको हम झूम कल्टिवेशन कहते हैं। तो that system is not existing now, क्योंकि अभी लैंड बहुत लिमिटेड है, अभी केवल क्रॉपिंग सिस्टम ही, ये जो हमारा क्रॉप क्रॉपिंग पैटर्न है यही फॉलो होता है, हमारी लैंड कांस्टेंट है, हम उसमें क्रॉप्स चेंज करते रहते हैं। तो it is the cropping pattern plus management. तो यहाँ पे पूछा है स्पेशल अरेंजमेंट। अब क्रॉपिंग पैटर्न में क्या होता है, हमारी लैंड कांस्टेंट है, हम केवल क्या चेंज करते हैं, क्रॉप्स। तो यहाँ पे पूछा गया है क्रॉप्स के स्पेशल अरेंजमेंट, तो ये कहाँ पे आएगा, क्रॉपिंग पैटर्न पे, not the cropping system. Cropping system is the total system जिसमें हम दोनों चीजों को या फिर दो से ज्यादा चीजों को मैनेज करते हैं। बट यहाँ पे जब केवल क्रॉप्स की बात की गई है, सिंगल एक फैक्टर की बात की है, तो it is the cropping pattern की किस पैटर्न में हम क्रॉप ग्रो कर रहे हैं सीजन आफ्टर सीजन, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। Then next question is a market in which there is a more than two but still a few seller of a commodity is termed as. तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है आपने दो चीज ध्यान रखनी है कि एक तो पूछा क्या है, किसके कंडीशन में पूछा गया, एक तो सेलर्स की कंडीशन में पूछा गया और दूसरा क्या दिया गया आपको, दो से ज्यादा है, more than two, more than two but still a few.
दो से ज्यादा हैं बट बहुत ज्यादा भी नहीं है, फ्यू है, कुछ ही हैं पर दो से ज्यादा हैं, तो ये कौन सी कंडीशन होगी? तो आपको पता है जब भी सेलर की बात होती है तो हम पॉली वर्ड यूज करते हैं, और जब बायर की बात होती है तो हम उसमें सोनी वर्ड यूज करते हैं लास्ट में एज अ सफिक्स, आप ये देख रहे होंगे। तो मोनोपोली मार्केट होती है जहाँ पे एक ही सेलर होता है, डुओपोली होती है जहाँ पे दो सेलर होते हैं, ओलिगोपोली होती है जहाँ पे फ्यू होते हैं, और कॉम्पिटिटिव होते हैं जहाँ पे बहुत सारे सेलर्स होते हैं। मोनोप्सोनी होती है जहाँ पे केवल एक बायर होता है, वन बायर, केवल एक ही बायर है, सेलर बहुत सारे हैं। तो ये आपके लिए एक असाइनमेंट है कि आपको ये बताना है, मोनोप्सोनी का एग्जाम्पल आपको बताना है कमेंट बॉक्स पे कि ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें सेलर बहुत सारे हैं बट बायर कोई एक ही है, तो ऐसी कंडीशन आपको बतानी है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है जो फ्यू वाला है, it is the oligopoly market. तो ओलिगोपोली मार्केट होती है जिसमें एक ही, सॉरी दो से ज्यादा सेलर होते हैं। Then next question is which of the following market are not classified on the basis of location or place of operation। तो इसमें पूछा गया कि कौन सी मार्केट को क्लासिफाई नहीं किया गया, नहीं क्लासिफाई किया गया है on the basis of location और प्लेस ऑफ ऑपरेशन। तो options are primary market, secondary wholesale, regional market, moderate terminal market या फिर सीबोर्ड मार्केट। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है it is the regional market. ये बेसिकली क्लासिफिकेशन है मार्केट का, अकॉर्डिंगली उसमें से क्वेश्चन पूछा गया। तो जनरली हमारी जो मार्केट क्लासिफिकेशन हम करते हैं वो हम primary, secondary and terminal market के बेसिस पे क्लासीफाई करते हैं। तो उसमें रीजनल मार्केट जो है ये क्लासीफाई की जाती है on the basis of area coverage. It is a market in which buyer seller for the commodity are drawn from a larger area than the local market. तो ये इसका कैटेगराइजेशन है। The next question is some plant releases some chemicals which affect the growth and development of plant. This process is known as. तो ऐसे प्लांट जो कुछ केमिकल सिक्रीट करते हैं जिससे कि दूसरे प्लांट की ग्रोथ चेक होती है उसको हम क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया था। So it is the example of allelopathy. It is not the example of synergism, periodicity या स्टेबिलिटी का एग्जाम्पल नहीं है। It is the example of allelopathy. इससे पहले हमने डिस्कस किया था, हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था कि एनिडेशन क्या चीज होती है और एलिलोपैथी क्या चीज होती है और दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। The next question is those weed which produces seed similar in shape, size, weight as that of same crop seed is called as. मतलब जो मिमिक करती हैं एग्जैक्टली उन्हें हम कौन सा सीड कहते हैं, ये यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया। ऑप्शन है आपके पास annual weeds, satellite weeds, efficient weeds, invasive weeds या फिर बाइनियल वीड्स। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है सैटेलाइट वीड। सैटेलाइट वीड ऐसी वीड होती हैं जो एग्जैक्टली मिमिक करती हैं हमारी क्रॉप वेराइटी के साथ में। The next question is immature leaf of plant falls down due to the deficiency of. यहाँ पे आप ध्यान देंगे, यहाँ पे पूछा गया है immature leaf, completely matured leaf या एस्टेब्लिश लीफ नहीं, इस इमेच्योर लीफ का पूछा गया है और आपसे पूछा कि किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होता है। So it is the basically deficiency of zinc. कई बार हम लोग कंफ्यूज होते हैं फास्फोरस के साथ। Phosphorus is not the correct answer, क्योंकि अगर आप देखोगे फास्फोरस की डेफिशिएंसी हमेशा कहाँ पे होती है, लोअर पार्ट में। जो न्यू पार्ट होता है वहां पे नहीं होती, क्योंकि वो हाईली मोबाइल है, वो प्लांट की ग्रोथ के साथ आगे को मूव करता है। तो ये correct answer is the zinc.
Then next is which of the following will be used to reclaim the acidic soil. Again this is the easy question कि कौन किसको हम रिक्लेमेशन के लिए यूज करते हैं एसिडिक सॉइल के लिए। तो एसिडिक है, हमको उसका पीएच को बैलेंस करना है, so we will use the lime. So lime से ये सॉइल रिक्लेम होगी। तो रिक्लेमेशन वाली सॉइल या फिर जो प्रॉब्लमेटिक सॉइल्स हैं उसका क्लासिफिकेशन भी आप जरूर पढ़ के जाएं। जो उसका क्लासिफिकेशन है उसमें हम किस बेसिस पे हम क्लासीफाई करते हैं, ई एस पी, ई सी, और जो हमारा इसमें मिनरल कंसंट्रेशन है ये आप जरूर पढ़ के जाएं क्योंकि इसके बेसिस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं। Then question is isolation distance of the foundation seed in the hybrid bajra. तो कहने का मतलब है कि हाइब्रिड बाजरा जो क्रॉस पॉलिनेटेड वेराइटी है उसमें आइसोलेशन डिस्टेंस कितनी होगी जब हम फाउंडेशन सीड को बनाएंगे या फिर फाउंडेशन सीड प्रोडक्शन करेंगे। So the minimum distance of thousand metre is required. तो थाउजेंड मीटर की रिक्वायर्ड होती है minimum distances on the case of cross pollination. तो जितने भी क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप्स होती हैं उनके केसेस में थाउजेंड मीटर की मिनिमम डिस्टेंस रखी जाती है। Now then next question is which instrument is used to measure the solar radiation. Solar radiation को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है? इस टाइप के क्वेश्चन आता है। एग्रोमेट्रोलॉजी से जनरली जो क्वेश्चन आता है वो बहुत बेसिक टाइप का होता है, या तो उसमें इस टाइप के कोई इंस्ट्रूमेंट से क्वेश्चन पूछा जाएगा या फिर कोई ना कोई क्वेश्चन उसके क्लाउड या फिर किसी क्लाइमेट रिलेटेड पूछा जाएगा। बहुत इन डेप्थ स्टडी उसमें नहीं चाहिए होती है। सो, तो यहाँ पे पूछा कि सोलर रेडिएशन के लिए, so it is the pyranometer. आपने कमेंट बॉक्स पे लिख के बताना है कि ये इंस्ट्रूमेंट हम किस चीज के लिए यूज करते हैं, pycnometer, tensiometer, hygrometer and the piezometer. Piezometer हमने अपनी कल की वीडियो या एक दो दिन पहले जो वीडियो हमने ली थी उसमें हमने डिस्कस किया था। आप कमेंट बॉक्स पे बताएं कि ये किस चीज के लिए होता है। Then next question is National Bureau of Fish Genetic Resources. तो इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको एक मिलता है जिसमें कोई ना कोई इंस्टीट्यूट पूछा जाएगा। तो आपको कुछ जो मेजर इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे नेशनल ब्यूरो है, कुछ सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं of the important crops, at least आप वो जरूर पढ़ के जाएं। वो कुछ कुछ क्वेश्चंस वहां से हमेशा एक ना एक क्वेश्चन आप हर एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो ये पूछा गया कि National Bureau of Fish Genetic Resources कहाँ लोकेटेड है, so it is located in Lucknow. तो ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। Then fish which spend most of their life in the sea and migrate to the fresh water for breeding. जो समुद्र में रहती है but for the breeding purpose वो माइग्रेट करती है फ्रेश वाटर में, उसे हम क्या कहते हैं? तो ये मैंने अपने जो फिशरीज वाले क्वेश्चंस लिए थे वहां पे आपको बहुत क्लियरली बताया था क्लासिफिकेशन। तो I hope कि आपको याद होगा। एनाड्रमस एंड कैटाड्रमस मैंने आपसे यही कहा था कि यही दो आपको याद रखने हैं, बाकी तो क्वाइट सिंपल है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है जो वो एनाड्रमस है कि ये ऐसी फिश हैं जो सी में रहती हैं बट माइग्रेट करती हैं फ्रेश वाटर में ब्रीडिंग पर्पस के लिए, जस्ट अपोजिट कैटाड्रमस में होता है। बाकी मैंने आपसे आपको बताया ही था। ये अगेन आपके लिए एक असाइनमेंट है कि आपने ये बताना है कि एम्फीड्रमस एंड ओशियनोड्रमस कौन से टाइप की फिश होती है, इनका माइग्रेशन पैटर्न क्या होता है। एटलीस्ट आप सारे माइग्रेशन पैटर्न एक बार जरूर रिवाइज करें तो आपका ये वाला पार्ट कंफर्म हो जाएगा।
Then material transported and deposited by wind and consisting of predominantly silt size particle. ये आप ध्यान रखेंगे क्योंकि ये जो डेफिनेशंस हैं ये किसके बेसिस पे हैं, जो हमारे सैंड पार्टिकल या फिर जो सॉइल पार्टिकल है उसके साइज के बेसिस पे। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि सिल्ट साइज पार्टिकल के लिए इसमें से कौन सा आंसर है, क्योंकि यहाँ पे हमने सारे ही आंसर मेंशन किए हैं तो ये तो आपको बहुत क्लियरली पता चल जाएगा that it is the lowest form, but आपको ये बताना है बाकी एओलियन, मोरेन या फिर पीट किस चीज के लिए होता है। अगर आप कमेंट बॉक्स पे लिखने में आपको थकान भी लगती है तो आप खुद सोचें, आपके माइंड में ये क्लियर आपको होने चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, जस्ट अपोजिट फॉर्म में भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपको ये पूछा जाए और डेफिनेशन आपसे पूछ ली जाए। Next question is the fraction of water entering from soil that must pass through the root zone in order to prevent the soil salinity from exceeding a specified value is known as. तो बेसिकली आप यहाँ पे देखिए रूट जोन में और प्रिवेंट सॉइल सैलिनिटी, तो इसको हम क्या रिक्वायरमेंट कहते हैं, इसको कौन सी रिक्वायरमेंट कहा जाता है, तो इसको लीचिंग रिक्वायरमेंट कहा जाता है प्लांट की। तो fraction of water entering again same चीज यहाँ पे लिखी हुई है, बट आप ये ध्यान रखें कि इरिगेशन रिक्वायरमेंट, वाटर रिक्वायरमेंट या जिप्सन रिक्वायरमेंट, ये इसके क्या कंट्रोवर्शियल या फिर जो इसके दूसरे ऑप्शंस हैं उनका क्या मीनिंग हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the nitrification inhibitor. तो यहाँ पे पूछा कि कौन सा इसमें नाइट्रिफिकेशन इनहिबिटर है, तो यहाँ पे आप अगर आपको ऐसे नहीं पता कि नाइट्रिफिकेशन इनहिबिटर कौन सा है तो आप ऑड वन आउट करके भी इसको कर सकते हैं कि यूरिया, फॉर्मल्डिहाइड, आइसोब्यूटाइल, डायूरियन, ये ये तीनों फर्टिलाइजर हैं, बेसिकली यूरिया के फर्टिलाइजर हैं। यहाँ पे एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है N-Serve. N-Serve is basically the nitrogen inhibitor. तो ये कैसे वर्क करता है ये आपको पढ़ना है, ये आपको समझना है। अगर आपको नहीं समझ आता तो आप जरूर बताएं, हम आपको बताएंगे। So it is basically work as a inhibiting, तो ये स्टेबलाइज करता है, नाइट्रोजन को स्टेबलाइज करता है एंड ये नाइट्रो नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस को इनहिबिट करता है जिससे कि स्टेबलाइजेशन होता है। Then urea contains nitrogen in, तो यूरिया नाइट्रोजन को किस फॉर्म में कंटेन करता है, तो सिंपली अगर आप यूरिया का फॉर्मूला समझते हैं तो आप उसको आंसर कर सकते हैं। So it is the amide form, NH2CONH2, ये अमाइड फॉर्म होता है, अमाइड फॉर्म में ही यूरिया में नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है। प्रॉपर जर्मिनेशन ऑफ द, यहाँ पे बेसिकली खरीफ क्रॉप्स के लिए पूछा है कि खरीफ क्रॉप में जर्मिनेशन के लिए बेस टेम्परेचर कितना होना चाहिए for the rice, maize and pearl millet. तो खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप, रबी क्रॉप में आप देखते हैं कि सीजन थोड़ा सा ठंडा होता है, खरीफ क्रॉप में गर्म होता है, तो आप इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। इसमें जो बेस टेम्परेचर होता है for the rabi crop it is 4.5 and for the kharif season it is 10 degree centigrade. Okay, तो ये खरीफ सीजन में 10 डिग्री सेंटीग्रेड होता है एंड 4 टू 5 डिग्री यहाँ पे रबी सीजन में होता है। देन रेनी डे हम किसे कहते हैं, जब एक दिन में कितना रेनफॉल होना चाहिए। सो रेनी डे हम कब कहेंगे, जब more than 2.5 mm per day of rain होगी। अच्छा, आप ये बताएं कि रेनफॉल को हम किस से मेजर करते हैं।
रेनफॉल मेजरमेंट के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है ये आपको बताना है, रेनफॉल मेजरमेंट के लिए instrument. The next question is sauerkraut is fermented product made from the which of the following. जो sauerkraut होता है एक फर्मेंटेड प्रोडक्ट है, वो किससे बनाया जाता है? Options are the tomato, barley, oats, cabbage and cauliflower. So the correct answer is the cabbage. ये आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम आप देखेंगे तो ये पूछा जाता है, चाहे आप एमएससी टाइप एग्जामिनेशन दें या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव टाइप एग्जामिनेशन को आप दें। ओके, तो cabbage the correct answer. The next question is what is the cropping intensity of India in percentage according to the AgriStats 2020। तो जो एग्रीस्टैट्स 2020 दिया गया है directorate of economics and stats में, उसके अकॉर्डिंग हमारी क्रॉपिंग इंटेंसिटी कितनी है, और जो क्रॉपिंग इंटेंसिटी वहां पे डिनोट की गई है it is of 2016 and 17। उसके बाद से कोई कंफर्मेशनल क्रॉपिंग इंटेंसिटी नहीं है, क्योंकि वो ही एक सोर्स है जिससे कि हमें ये चीजें पता चलती हैं। सो इट इज 143। अगर आप गूगल करेंगे तो आपको बहुत डिफरेंट डिफरेंट चीजें पता चलेंगी, 135, 136, 140, but according to 2016 and 17 and according to the Directorate of Economics and Stats it is 143. Then leading state in the total food grain production. तो टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन में जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था प्रोडक्शन वाले या डेटा वाले पार्ट में कि जिस स्टेट में हमारा जनरली व्हीट एंड पैडी ज्यादा होता है तो वहीं पे भी टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन ज्यादा होगा। So correct answer is the UP. The next answer is largest producing state for the total fruits. Again total fruit को कौन कंट्रीब्यूट करेगा सबसे ज्यादा? सिट्रस फ्रूट और मैंगो, क्योंकि यही बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होते हैं। तो correct answer is the Andhra Pradesh. The next question is which of the following options are not correlated with each other. तो कौन से एक दूसरे से कोरिलेटेड नहीं है? यहाँ पे जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है उसके जो चार कंपोनेंट्स हैं उसको यहाँ पे दिया है बेसिकली। तो एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम, हर खेत को पानी इज माइनर इरिगेशन, तो ये भी सही है, ये भी सही है। Per drop more crop, precision irrigation system, watershed is the rain water conservation, micro irrigation is not about the creation of new sources but for the efficient conveyance of the water. तो इफिशिएंट कन्वेंस मतलब एक खेत से दूसरे जगह या फिर सोर्स टू सिंक पे वाटर को इफिशिएंटली पहुंचाना is the work of micro irrigation. तो माइक्रो इरिगेशन का ये वर्क है। यहाँ पे आपके लिए एक टास्क है कि आप ये ध्यान करें या आप कमेंट में लिख के बता सकते हैं कि ये जो चारों कंपोनेंट हैं 1 2 3 4 ये किस किस मिनिस्ट्री द्वारा किए जाते हैं। तो ये किस मिनिस्ट्री की स्कीम है और ये जो कंपोनेंट है ये किस मिनिस्ट्री के अंदर है, ये आप देखें। Then next question is what is the premium of annual commercial horticulture crops under the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana. दोस्तों ये क्वेश्चन मैं कई बार लेता हूं, बट अगेन जब आपके पास वहां पूछा जाता है तो कुछ स्टूडेंट्स गलत करके आते हैं, ऐसा एफसीआई में बहुत हुआ था। तो ये आप गलत नहीं करेंगे इसको 5%। वहां पे क्वेश्चन आराम से पढ़ें, टाइम आपके पास सफिशिएंट है, आप आराम से क्वेश्चन पढ़ें और आराम से आंसर करें, गलत गलती ना करें। रबी के केस में इट इज 1.5%, खरीफ के केस में इट इज 2%। ओके, तो ये आपको ध्यान रहे। The next is ICAR has announced the Outstanding Women Scientist Award in the name of.
जो आउटस्टैंडिंग वुमेन साइंटिस्ट अवार्ड है वो किसके नेम पे दिया जाता है? Options are Vasantrao Naik, Panjabrao Deshmukh, Rafi Ahmed Kidwai, M C Subramaniam, doctor M S Swaminathan. Okay, तो ये इस अवार्ड पंजाब राव देशमुख जी के नाम पे दिया जाता है। But my question is Rafi Ahmed Kidwai ji के नाम पे कौन सा अवार्ड दिया जाता है और साथ ही साथ जो सी सुब्रमण्यम जी थे इनको कौन सा अवार्ड दिया गया है, इनको कौन सा अवार्ड दिया गया था for the contribution of in the green revolution, इनके ग्रीन रेवोल्यूशन में कंट्रीब्यूशन के लिए कौन सा अवार्ड इनको दिया गया है। So what is the premium collection last cut off date for the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana Kharif 2021? तो ये थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन हो गया, इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आते जनरली। ये पूछा जाता है कि जो फार्मर है वो कब तक अपने आप को इंश्योर कर सकता है, उसकी लास्ट डेट क्या है, तो वो जनरली फिफ्टींथ जुलाई होती है खरीफ सीजन के लिए एंड फिफ्टींथ दिसंबर होती है रबी सीजन के लिए। Okay, so this is the cut off date. अगर रबी की पूछी जाएगी तो फिफ्टीन दिसंबर है, तो फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से पंद्रह दिसंबर के बीच में जिस भी फार्मर ने लोन लिया है केसीसी, तो वो एलिजिबल होते हैं इसके लिए, या जो वॉलेंट्री भी कोई फार्मर रजिस्टर कराना चाहता है अंडर the PMFBY तो वो भी करा सकता है। पहले भी ये कंपलसरी था, now it is voluntary. Next question is downward movement of water through the saturated और nearly saturated soil due to the gravity is known as. तो यहाँ पे पूछा गया कि सैचुरेटेड मतलब जब इरिगेशन हो चुका है उसके बाद जो डाउनवर्ड मूवमेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं। Options are infiltration, seepage, percolation, none of the above, all of the above. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है it is the percolation. Now आप ये होता है कि इन्फिल्ट्रेशन क्या होता है, सीपेज क्या होता है। इन्फिल्ट्रेशन हमेशा अनसैचुरेटेड सॉइल में होता है, जब अपर सरफेस से लोअर सरफेस में मूवमेंट होता है पानी का उसको हम इन्फिल्ट्रेशन कहते हैं। तो जैसे ही हम इरिगेशन लगाते हैं पानी जैसे ही नीचे को जाता है उसको इन्फिल्ट्रेशन कहा जाता है। Then percolation है जो सैचुरेटेड मतलब सॉइल में पानी लग गया, अब जो मूवमेंट होगी वो परकोलेशन से होगी, जो वर्टिकल डाउनवर्ड मूवमेंट होगी। Seepage is the horizontal movement. Okay, so यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है it is the percolation. Next question is pomegranate is commercially propagated by which of the following method. Propagation की मेथड से क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे option B and C is correct. यहाँ पे ये भी अगेन सेम यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, तो ऑप्शन यहाँ यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर है that is the hardwood cutting and the air layering both are used. इस टाइप का क्वेश्चन आता है। मेरा एक क्वेश्चन है आपके साथ, क्योंकि मैं भी ये देखता हूँ कि बहुत सारी बुक्स में या फिर बहुत सारे सोर्सेज में उसका डिफरेंट डिफरेंट आंसर दिया जाता है। मैंगो को कमर्शियली कैसे प्रोपोगेट किया जाता है, मैंगो को कमर्शियली कैसे प्रोपोगेट किया जाता है और उसके साथ सपोटा, मैंगो एंड सपोटा को कैसे कमर्शियली प्रोपोगेट किया जाता है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स पे।
Then which of the following chemical is used to pre-, preserve the tomato ketchup? तो correct answer is the sodium benzoate. Potassium metabisulfite is also a good chemical preservative used for the food edibles. तो ये आप बताइए कि KMS हम किस चीज के लिए यूज करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए बेबी, क्योंकि दो टाइप के हैं, सोडियम बेंजोएट और KMS, हम इन दोनों को यूज करते हैं। बट जब अभी हमने बात की कि हमको टोमेटो केचप को प्रिजर्व करना है तो हम सोडियम बेंजोएट ही यूज क्यों कर रहे हैं, KMS को क्यों नहीं यूज कर रहे हैं। The next question is which of the following is not an example of plantation crop. Plantation crop का एग्जाम्पल कौन सा नहीं है? तो नॉर्मल क्रॉप और प्लांटेशन क्रॉप में डिफरेंस क्या होता है? प्लांटेशन क्रॉप जनरली वो होती है जिसको हम लार्ज एरिया में कवर करते हैं and which need the processing before the use. तो उसमें प्रोसेसिंग चाहिए होती है just like a commercial crop, but again इसका एरिया बहुत बड़ा होता है, hundred and thousands of hectares वो हो सकता है। So all are the plantation crop except the litchi. Litchi is the horticulture या फिर फ्रूट क्रॉप इसको कह सकते हैं। Then which, which of the following grape varieties use maximum for the raisin production? तो ये कुछ इजी क्वेश्चन होते हैं जो हमारे कुछ स्पेसिफिक, uh, वैरायटी या फिर स्पेसिफिक क्रॉप से रिलेटेड होते हैं। तो the Thompson seedless is the correct one answer. The external और internal reactions और alteration in a plant as a result of a disease is, ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग होता है। यहाँ जब भी पूछा जाए कि एक्सटर्नल या फिर इंटरनल रिएक्शन और अल्टरेशन प्लांट जिसकी वजह से डिजीज हो रही है उसे हम क्या कहते हैं, तो यहाँ पे आप ये देखिए, यहाँ पे बताया कि जिसकी वजह से डिजीज हो रही है मतलब इट इज ऑलरेडी डायग्नोज, तो डायग्नोसिस हो चुकी है कि वो डिजीज है। तो डिजीज है मतलब डायग्नोसिस किसके बेसिस पर होती है, सिम्टम। सिम्टम क्या होते हैं, जब हमको क-, अ, लैब के थ्रू या फिर हमारी जो स्टडीज होती है पैथोलॉजिकल स्टडीज उसके थ्रू पता चलता है कि this is the work of this particular pathogen, ये पैथोजन है या ये फंगस है, इसकी वजह से ये डिजीज हुई है, सो वो सिम्टम कहलाता है। और सिम्टम से पहले जब हमें पता नहीं होता कि कौन सा पैथोजन है, सिंपल हमको विजिबल होते हैं कुछ फीचर्स, हम कह सकते हैं जो पैथोजन है उसके कुछ पार्ट्स हमको दिखते हैं या फिर कुछ इन्फेक्शन उसका दिखता है, तो उसको हम साइन कहते हैं। ओके, नाउ ये क्वेश्चन आपके लिए कि सिंड्रोम किसे कहते हैं। Next question is an organism that causes the death of host tissues as it is grows through them, obtaining its energy from the dead cell is known as. तो ऐसा ऑर्गेनिज्म का बताना है कि जिसकी वजह से डेथ हो जाती है होस्ट सेल की, तो उसे हम क्या कहते हैं। तो आंसर इज द नेक्रोट्रॉफ। तो आप ये देखिए जब भी डेथ एसोसिएटेड हो तो वहां पे नेक्रोसिस या फिर नेक्रोटिक या नेक वाला वर्ड यूज होता है। जैसे हम कहते हैं ना क्लोरोसिस और नेक्रोसिस, नेक्रोसिस में क्या होता है, डेथ हो जाती है, dead cells, water soak lesions बनते हैं, तो that is the necrosis. Chlorosis में तो केवल कलर, कलर का लॉस होता है। तो यहाँ पे है कि वो उसको हम नेक्रोट्रॉफ कहते हैं। आपको यहाँ पे बताना है कि पैरासाइट और पैरासिटॉइड में क्या डिफरेंस है और ये इनको हम क्या कहते हैं, किसे हम पैरासाइट कहते हैं, किसे हम पैरासिटॉइड कहते हैं। Next question is which of the following insect transmitted the virus to plant. Easy है, ये एफिड्स भी करते हैं, प्लांट हॉपर्स भी, व्हाइट फ्लाई भी, ये तीनों ही इसका काम करते हैं एक प्लांट से दूसरे प्लांट में वायरल डिजीज को कैरी करने का। Next is inheritance of ABO blood group system is an example of. ABO blood group system है वो किसका एग्जाम्पल है? So it is the example of multiple allelism. Law of unit character क्या कहता है कि किसी भी कैरेक्टर या किसी भी जीन की दो फॉर्म होंगी जिसको हम एलील कहते हैं, तो it is the alternate form. Okay, जैसे हाइट का कैरेक्टर है तो हाइट के कैरेक्टर के लिए दो अल्टरनेट फॉर्म ऑफ जीन है, एक है capital T that is the tall one and dwarf is the small T. Okay, तो ये दोनों हाइट के इसके कैरेक्टर हैं, मतलब हाइट का कैरेक्टर जो है उसके दो एलील हैं, एक डोमिनेंट है एक रिसेसिव है। तो generally according to the unit character हर किसी की दो एलील होती है किसी भी कैरेक्टर या फिर किसी भी जीन की, बट कुछ ऐसे सर्टेन एक्सेप्शंस होते हैं, एग्जांपल्स होते हैं जिसमें कि more than two alleles are governing a character. एक सिंगल कैरेक्टर को दो से ज्यादा एलील गवर्न कर रही है, जैसा कि एबीओ ब्लड ग्रुप में होता है। एबीओ ब्लड ग्रुप में होता क्या है, ए के लिए आई ए, आई ए जीनोटाइप से भी ए बनता है और आई ए आई से भी, बी के लिए आई बी, ओ के लिए आई आई। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन टाइप के एलील है, एक तो आई ए है, एक आई बी है और एक स्मॉल आई है। So three allele are responsible for determining the human blood group. तो ब्लड ग्रुप का जो कैरेक्टर है वो तीन एलील से डिफाइन हो रहा है। तो यहाँ पे आपको एक बताना है कि जो एबी ब्लड ग्रुप होता है, खाली एबी ब्लड ग्रुप, ये किसका एग्जाम्पल है, कौन सा ऐसा एक्सेप्शन है मेंडल्स लॉ का जिसका एग्जांपल एबी ब्लड ग्रुप है, केवल AB. ABO blood group is the example of multiple allelism, क्योंकि दो से ज्यादा एलील गवर्न कर रही है कैरेक्टर को। Which of the following in the example of the sex linked traits in human? तो यहाँ पे पूछा है sex linked traits in human, तो ऑप्शन है colour blindness, haemophilia, male blindness, congenital night blindness या फिर all of the above. So all of the above is the correct answer here. Then next question is individual farmers are being encouraged to plant trees on their own farmland to meet the domestic needs of the family under options are urban forestry, rural forestry, farm forestry, chemical community forestry या फिर none of the above. So ये आपसे यहाँ पे पूछा गया है और ये भी पूछा गया कि इंडिविजुअल फार्मर को एनकरेज किया जाता है तो हम उसको क्या कहते हैं basically. So this is basically under the farm forestry. Forestry से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं और वो बहुत बेसिक होते हैं और उसमें हम जनरली कई बार कंफ्यूज भी होते हैं। अभी एक क्वेश्चन हम आगे भी देखेंगे, ऐसा ही ये क्वेश्चन है कि dash is an art and science of cultivation of forest crop. Okay, तो जब भी ऐसा बोला जाएगा आर्ट एंड साइंस तो मतलब it is the study of certain segment of science, तो ये किसी की स्टडी है, तो वहां पे जनरली क्या होगा, द आंसर इज सिल्वीकल्चर। आप फॉरेस्ट्री में कंफ्यूज ना हो या फिर एग्रो फॉरेस्ट्री में कंफ्यूज ना हो, हम फॉरेस्ट्री भी सोच सकते हैं, एक्चुअली फॉरेस्ट्री ही है, बट जब आर्ट एंड साइंस की बात की या साइंस की बात कर ली गई then it is known as silviculture. Okay, ये आप ध्यान रखेंगे। The next question is Aseel a bird born to fight. तो असील एक ब्रीड है जो फाइट के लिए ही मुर्गे लड़ाने वाला कहते हैं ना, अवध के नवाब ने मुर्गे लड़ाए। So it is the breed of hen. Okay, which is not the viral disease. Viral disease कौन सी नहीं है? Options are Ranikhet, Marek, fowl pox and the coccidiosis. तो coccidiosis is not the viral disease, it is the protozoan disease. Name the breed which is white black color in the wide variation of near all white to black, black and white patches throughout the body and also is the highest milk producer in the world. तो अगर आपको ऊपर से नहीं भी समझ आ रही थी तो आप यहाँ से इसको आंसर कर सकते हैं, highest milk producer in the world. So the correct answer is HF. This is the Holstein Friesian. Highest SNF content is found in the which animal milk? I think ये आप सभी को पता होगा, it is the sheep. सबसे ज्यादा फैट जो होता है इसी में होता है। Then what is the gestation period of buffalo? तो ये मैंने एनिमल हस्बेंड्री वाले में बताया था, आपको तीन याद रखने हैं। बफेलो के लिए 310, 280 for the cow, 150 to 160 for the goat and sheep. Which of the following is the best way to achieve the soil conservation? Soil conservation के लिए सबसे बेस्ट तरीका क्या है? आपसे पूछा है सॉइल कंजर्वेशन। ऑप्शन है wind screen, low rainfall, good plant cover, restricted human activity या फिर नन ऑफ the above. तो गुड प्लांट कवर, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा सॉइल कवर, तो विंड स्क्रीन का कोई रोल नहीं है। Next question is mulching is dash measure of soil conservation. तो मल्चिंग कैसा मेजर है सॉइल कंजर्वेशन का? ऑप्शन है कल्चरल, कन्वेंशनल, मैकेनिकल, एग्रोनॉमिक या फिर कोई सा भी नहीं। तो ये आपको बताना है मल्चिंग। तो मल्चिंग कैसा होता है? हमारा एग्रोनॉमिक फीचर है। The next question is which of the following group is of soil is the largest and most important group of India? सबसे ज्यादा सॉइल कौन सी पाई जाती है? I think ये सभी को पता होगा, सबसे ज्यादा एलुवियल है, देन इज द हमारी black cotton soil. Okay, the next question is the process of soil erosion is made up of which part? तो सॉइल इरोजन की जब भी हम बात करते हैं इरोजन, तो वो कैसे शुरू होता है, कैसे ट्रांसफर होता है और कैसे दूसरी जगह में जाता है। तीन पॉइंट है बेसिकली उसके। तो detachment, movement, deposition, all three are the, uh, part of soil erosion. तो ये तीनों ही है, तो all of the above is the correct answer. Next is question from the seed production. The foundation seed is the progeny of. Foundation seed किसकी प्रोजेनी है? तो आप सभी को मैंने बताया था सीड प्रोडक्शन वाले में कि इंडिया में जो थ्री जनरेशन सिस्टम फॉलो किया जाता है उसमें breeder seed, then foundation seed, then certified seed. Okay, तो यहाँ पे जो फाउंडेशन सीड है वो किसकी प्रोजेनी है? ये ब्रीडर सीड की है। और सर्टिफाइड सीड किसकी प्रोजेनी है? फाउंडेशन सीड की। अपोजिट भी पूछा जा सकता है कौन किसकी प्रोजेनी है। Okay, so this is the correct answer. Foundation seed is the progeny of breeder seed. Tag इसके पूछे जाते हैं, टैग आपको पता होना चाहिए ब्रीडर के लिए कौन सा, फाउंडेशन के लिए, सर्टिफाइड के लिए। मैंने आपको पहले ही बताया था, तो अगेन मैं आपको नहीं बताऊंगा, आप खुद से इसको ध्यान करें और कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं इस चीजों को।
Then next and the last question is what is the annual rainfall to be categorized under the dry land farming? Okay, तो dry land farming या जो क्लासिफिकेशन होता है फार्मिंग का, फार्म मैनेजमेंट में और एग्रोनॉमी में ये जो classification on the basis of the rainfall, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है। इससे जनरली क्वेश्चंस आते ही हैं, आपने हर टाइम देखा होगा एग्जामिनेशन में। तो यहाँ पे पूछा गया कि ड्राई लैंड में क्या है, तो ड्राई लैंड में 750 टू 1150, ड्राई में less than 750, more than 1150 is under the rain fed. Okay, so this is all about the 50 questions of this particular examination. यहाँ पे आप देखेंगे कि आंसर मैंने साथ में ही दिए थे और आपको लगा होगा कि ये मे बी इजी भी हो सकते हैं, बट सो अगेन मैंने आपके साथ आपको पूरे वीडियो में कई सारे क्वेश्चंस पूछे based on the other options. तो आई होप कि आप सभी को आंसर कर पा रहे होंगे। अगर आप ऐसे आंसर करते हैं तो ये बहुत अच्छा है। मैं आपको बता दूं कि ये जो ये पेपर था, अगर आप इसको खुद से करते हैं, आपको खुद से इसको मार्क्स देते हैं तो आपके 40 एंड अबव इसमें आने ही चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, ये ईजी था जो हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, बट ये हर कंसेप्ट से इसको लिया गया था। अगर आपके 40 से कम आते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा और फोकस कीजिए और लास्ट में बताइएगा कि आपके कितने इसमें मार्क्स आए। सो, दोस्तों, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये दिवाली आई एग्जाम बी वाली, ixamBee is offering the 38% off in all the our agriculture courses. तो आप अभी परचेज कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। IBPS SO AFO, prelims, mains, आपकी जैसी रिक्वायरमेंट है अकॉर्डिंगली परचेज कर सकते हैं। So students, this is all for today and आप मुझे बताएंगे, बताइएगा कि कितनों ने ये पूरी वीडियो देखी और कितनों ने पूरे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और जितने भी आपको मैंने बीच में पूछे थे आपको वो क्वेश्चंस आए कि नहीं आए। Okay, so this is all for today. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कोई भी क्वेरी है तो आप हमें लिख सकते हैं। Thank you for watching this video and all the very best for your examination. अच्छे से प्रिपेयर करें, कॉन्फिडेंस में रहें और आपका एग्जाम जरूर अच्छा होगा। Thank you students, have a good day ahead.